करनाटक चुनाओ जीतने के लिए कॉंग्रेस और बीजेपी ने कई दाओं के लिए जम कर रैली भी की लेकिन आज पता चल जाएगा कि आकरेकार किसकी रैली ने कमाल करतिया और कौन फिस अड़ी सा भीत हुआ जीहां दरसल आज करनाटक में विधान सबाद चुनाओं हैं और भारी तादाद में लोग वोट डालने के लिए अपने घर उसे निकल रहे हैं किसके पाले में ज्यादा वोट गए ये तो 15 मई को ही पता चल पाएगा वहीं एक तरफ जहां कौंग्रेस की नाका सवाल है तो वहीं बीजेपी के लिए भी ये किसी अगनी परिक्षा से कम नहीं है वहीं आप तक जो जानकारी मिल रही है वो यह है कि अभी तक मर्दान फिलाहर शांती पूर तरीके से हो रहा है लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दे कि राज्य में 4.98 क्रोण से अधिक मदाता हैं जो 2600 से अधिक उमिद्वारों के बीच से अपने प्रतिनिदियों का चुनाओ कर सकेंगे इन मदाताओं में 2.52 क्रोण से अधिक पुरुस करीब 2.44 क्रोण मैं लायत था 4552 ट्रांसजेंडर हैं वहीं अगर बात करें करनाटक चुनाओ के नतीजों की तो 15 मैं को इसके नतीज़े आ जाएंगे नतीज़े आने के बाद इस बात का फैसला भी कहीं न कहीं हो जाएगा तो आखेकार जो कई राज्यों में विधान सबाच चुनाओ होने वाले हैं उन चुनाओ में कौन सी पार्टी चिते के इतना ही नहीं लोग सबाच चुनाओ को भी इस नतीजों के जर यहां का जाएग SP9 Newsroom की रिपोर्ट